और मुझे इस बात की खुशी है कि इस कारकम में अलग-अलग राज्यों से इतने जन प्रतिनीदी भी मौझूद है। मैं आप सभी का आभार व्यक्त करता हूँ। आज केवडिया के लिए निकल रही ट्रेनों में एक ट्रेन पूर्ची तलैवर डॉक्तर एमजी रामचंदरन सेंटर रेल्वेस्टेशन से भी आ रही है। ये भी सुखत संयोग है कि आज भारत रतना M.G.R. की जैनती भी है। M.G.R. ने फिल्म स्क्रिन से लेकर पॉलिटिकल स्क्रिन तक लोगों के दीलों पर राज किया था। उनका जीवन उनकी पूरी राजलितिक यात्रा गरीबों के लिए समर्पित थी। गरीबों को सम्मान जनक जीवन मिले इसके लिए उन्होंने निरंतर काम किया था। भारत रत्न M.G.R. के इन आदर्शों को पूरा करने के लिए आज हम सब प्रयास कर रहे हैं। कुछ साल पहले ही देश ने उनके सम्मान में चेन्नई सेंट्रल रेलवे स्टेशन का नाम बदल कर M.G.R. के नाम पर किया था। उन्हें स्रधांजली देता हूँ। साथियों आज के वड़िया का देश की हर दिशा में हर दिशा से सीधी रेल कनेक्टिविटी से जुड़ना पूरे देश के लिए एक अदभूत ख्षान है। हमें गर्व से भरने वाला पड़ है। थोड़ी देर पहले चेन्ने के अलावा वारानसी, दीवा, दादर और दिल्ली से के वड़िया, एक्सप्रेस और एंदाबाद से जन स्रताब्य एक्सप्रेस के वड़िया के लिए निकली है। इसी तरह के वड़िया और प्रताबनगर के बीच भी मेमू सेवा शुरू हुई है। डभोई चांदोत रेल लाइन का चौड़ी करण और चांदोत के वड़िया के बीच की नई रेल लाइन अब के वड़िया की विकास यात्रा में नया आध्याय लिखने जा रही है। इस रेलिवे के खारकम से मैं जुड़ा हूँ, तो कुछ पुरानी स्पूरुतिया भी ताजा हो रही है। बहुत कम लोगों को मानूं होगा कि बड़ोदा और रभोई के बीच में नेरोगेज रेलिवे चलती थी। मुझे अक्सर उसमें यात्रा करने का आफसर रहता था। माता नर्वदा के पती मेरा एक जमाने में बड़ा विशेश आकरसन रहता था। आना जाना होता था। जीवन के कुछ पल मांदर्दा की गोद में बिताता था। और उस समय इस नेरोगेज ट्रेन से हम चलते थे। और ये नेरोगेज ट्रेन का मजा ये था। कि आप उसकी स्पीड इतनी धीमी होती थी कहीं पर भी उतर जाईए कहीं पर भी उसमें चड़ जाईए बड़े आराम से। इवन कुछ पल तो आप साथ साथ चले तो ऐसे लगता है कि आपकी स्पीड जादा है। तो मैं भी कभी इसका मजा लूटता था लेकिन आज बब वो ब्रॉड गेज में कनवर्ट हो रहा है। इस रेल कनेक्टिविटी का सबसे बड़ा लाब स्टेची आफ यूनिटी देखने आने वाले तुरिस्टों को तो मिलेगा ही। ये कनेक्टिविटी केवडिया के आदिवासी भाई बेहनों का जीवन भी बदलने जा रही है। ये कनेक्टिविटी सुभीदा के साथ साथ रोजगार और स्वरोजगार के नए आउसर भी लेकर आएगी। ये रेल लाइन मान नर्वदा के तट पर बसे करनाली, पोईचा और गरुडेश्वर जैसे आस्ता से जुड़े महत्वपुन स्थानों को भी करेक्ट करेगी। और ये बात सही है, ये पूरा क्षेत्र एक प्रकार से spiritual vibration से भड़ा हुआ क्षेत्र है और इस वबस्ता के कारण जो आम तोर पर अध्यार्ट में गतिविदी के लिए यहां आते हैं, उनके लिए तो बहुत ही एक प्रकार था ये बहुत बड़ी भेट शोकात है। भावी और भेनों, आज केवडिया गुजरात के सुदूर इलाके में बसा, एक छोटा सा ब्लॉक नहीं रह गया है, बलकि केवडिया बिश्वके सबसे बड़े टूरिस्ट डेशनलेशन के रुप में आज उभर रहा है। Statue of Unity देखने के लिए, अब Statue of Liberty से भी जादा टूरिस्ट पहुचने लगे है। अपने लोगकारपन के बाद करीब करीब पच्चास लाक लोग Statue of Unity को देखने आ चुके हैं। कोरोना में महिनों तक सब कुछ बंद रहने के बाद अब एक बार फिर के वड़िया में आने वाले टूरिस्टों की सग्या तेजी से बढ़ रही है। एक सर्वे में अनुमान लगाया गया है कि जैसे जैसे केनक्टिविटी बढ़ रही है बविश में हर रोज एक लाख तक लोग के वड़िया आने लगेगी है। साथियों छोटा सा खुबसूरत के वड़िया इस बात का बहत्रीन उदारण है कि कैसे प्लान तरीके से परियावरण की रक्षा करते हुए एकोनमी और एकोलोजी दोनों का तेजी से विकास किया जा सकता है। यहाँ इस कारकम में उपस्तित बहुत से गणमान्य लोग शाहिद के वड़िया नहीं गए होंगे। लेकिन मुझे विश्वास है कि एक बार के वड़िया की विकास यात्रा देखने के बाद आपको भी अपने देश की इस शांदार जगह को देखकर के गर्व होगा। दुनिया का बहतरीन फैमिली टूरिस्ट डेजिनेशन बनाने की बात की जाती थी, तो लोगों को यह सपना ही लगता था। लोग कहते थी यह संभवी नहीं है, हो ही नहीं सकता। इस काम में तो अडे को दुशक लग जाएंगे। खेर पुराने अनुभव के अधार पर उनकी बातों में तर्क भी था। न केवडिया जाने के लिए चौडी सडके, न उतनी स्ट्रीट लाइट हैं, न रेल, न टुरिस्टों के रहने के लिए बहतर इंतजाम। अपनी ग्रामिन पुर्ष्ट भूमी में केवडिया देश के अन्य छोटे से गाउं की तरही एक था। लेकिन आज कुछी वर्षों में केवडिया का काया कल्प हो चुका है। केवडिया पहुंचने के लिए चौडी सडके हैं, रहने के लिए पूरा टैंड सीटी हैं, अन्य अच्छे इंतजाम हैं, बहतरीन मॉबाइल कनेक्टिमिटी हैं, अच्छे अस्पताल हैं। कुछ दिन पहले सी प्लेन की सुविदा शुरू हुई हैं, और आज देश के इतने सारे रेल रूट से के बढ़िया एक साथ जुड गया है। ये शहर एक तरह से कंप्लीट फैमिली पैकेज के रुपे सेवाई दे रहा है। स्टेजी अफिनिटी और सरदार सरो और बांत की भव्यता उनकी विशालता का हैसास आप के बढ़िया पहुँचकर ही कर सकते हैं। अब यहां सेंकडो एकड में फैला सरदार पटेल जूलोजिकल पार्क हैं। जंगल सफारी हैं। एक तरफ आयुरुवेद और योग पर आधारित आरोग्य वन हैं। तो दूसरी तरफ पोशन पार्क हैं। रात में जगमगाता गलोग गार्डन हैं। तो दीन में देखने के लिए कैक्टस गार्डन और बटलफाइल गार्डन हैं। टुरिष्टों को घुमाने के लिए एक ता क्रूज हैं। तो दूसरी तरफ नवजवानों को साहस दिखाने के लिए राप्टिंग का भी इंतजाम है यानि बच्चे हो युवां हो या बुज़ुर सभी के लिए है बहुत कुछ है बढ़ते हुए परियतन्ट के कारण यहां के आदिवासी युवाओं को रोजगार मिल रहा है यहां के लोगों के जीवन में तेजी से आदूनिक सुविदाएं पहुँच रही है कोई मैनेजर बन गया है कोई कैफे ओनर बन गया है कोई गाइड का काम करने लगा है मुझे आद है जब मैं जू लोजिकल पार्क में पक्षियों के लिए विशेश एवेरी डॉम गया था तो वहाँ एक स्थानिय महिला गाइड ने बहाद विस्तार से मुझे जानकारी दी थी इसके अलावा केवडिया की स्थानिय महिला उनको हेंडिक्राप के लिए बनाये गए विशेश एकता मॉल में अपने सामान की बिक्री का मोका मिल रहा है मुझे बताया गया है कि केवडिया के आदिवासी गाउं में दोसो से जानदा रूम्स की पहचान करके उन्हें टुरिश के होमस्टे के तौर पर विक्सित किया जा रहा है बाई और बहनों केवडिया में जो रेल्वे स्टेशन भी बनाया गया है उसमें भी सुविदा के साथ साथ तूरिजम का ध्यान रखा गया है यहां ट्राइबल आर्ट गैलेरी और एक वियूइंग गैलरी भी बनाई जा रही है इस वियूइंग गैलरी से परियाटक स्टेश उव यूनिटी को देख पाएंगे थात्यों इस प्रकार के लक्ष और लक्ष केंद्रित प्रयास भारतिय रेल के बदलते स्वरुप का भी प्रमाण है भारतिय रेल पारंपारिक सवारी और मालगाड़ी वाली अपनी भूमगा निबाने के साथ ही हमारे प्रमूग टुरिस्ट और आस्था के जुड़े सरकीट को भी सीधी कनेक्टिविटी दे रही है अब तो अनेक रूट्स पर विष्टा डोम वाले कोचीच भारतिय रेल की यात्रा को और आकर्शक बनाने वाले हैं अमदाबाद केवडिया जन्शताब्दी एक्सप्रेस भी उन ट्रिनों में से होगी जिसमें विष्टा डोम कोच की सुविदा मिलेगी साथियों बिते वर्षों में देश के रेल इंफ्रसक्चर को आधुनिक बनाने के लिए जितना काम हुआ है वो वाकई अभुत्पूर्व है आजादी के बाद हमारी जादात और उर्जा पहले से जो रोली व्यवस्ता थी उसको ठिक ठाक करने या सुधारने में लगी लगी उस दौरान नई सोच और नई टेक्नलोजी पर फोकस कम ही रहा यह एप्रोच बदली जानी बहुत जरूरी थी और इसलिए बीते सालों में देश में रेलवे के पूरे तंत्र में व्यापक बढ़लाव करने के लिए काम किया यह काम सिर्फ बजेट बढ़ाना घटाना नई ट्रेनियों की गोश्णाएं करना यहां तक सिमित नहीं रहा यह परिवर्तन अनेक मोर्चों पर एक साथ हुआ है अब जैसे केवडिया का रेल से कनेक्ट करने वाले इस प्रोजेक्ट का ही उदारण देखें तो इसके निर्मान में जैसे अभी वीडियो में बताया गया था मौसम ने कोरोना की मामारी ने अनेक प्रकार की बहदाएं आई लेकिन रिकॉर्ड समय में इसका काम पूरा किरा गया और जिस नई निर्मान टेक्नोलोजी के इस्तमाल अब रेलिवे कर रही है उसने इसमें भाब मदद की इस दौरान ट्रैक्स से लेकर पूरों के निर्मान तक नई टेक्नीक पर फोकस किया गया स्थानी अस्तर पर उपलब्द संसाधों का उप्योग किया गया सिग्नलिंग के काम को तेज करने के लिए वर्चियल मोड के जरिये टेस्ट किये गए जबकि पहले की अगर स्थित्यों में ऐसी रुकावाटे आने पर अक्सर ऐसे प्रोजेक्ट लटक जाते थे साथियों डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर का प्रोजेक्ट भी हमारे देश में पहले जो तौर तरीके चल रहे थे उसका एक उधारण ही मान लिजी है पूर्वी और पस्चीमी डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर ने के एक बड़े सेक्षन का लोकारपण कुछी दिन पहले मुझे करने का मोका मिला राष्ट के लिए बहुत जरूरी इस प्रोजेक्ट पर 2006 से लेकर 2014 तक यानि लगभग आट सालों में सिर्फ कागजों पर ही काम हुआ 2014 तक एक किलोमेटर ट्रेक भी नहीं विशाया था अब अगले कुछ महिनों में कुल मिला करके ग्याना सो किलोमेटर का काम पूरा होने जा रहा है साथियों देश में रेल नेट्वर्क के आधुनी करन के साथ ही आज देश के उन हिस्सों को रेलवे से कनेक्ट किया जा रहा है जो अभी कनेक्टेड नहीं थे आज पहले से कहीं जादा तेजी के साथ पुराने रेल रूट का चावडी करन और बिजली करन किया जा रहा है रेल ट्रेक को जादा स्पीड के लिए सक्षम बनाया जा रहा है यही कारण है कि आज देश में सेमी हाई स्पीड ट्रेन चलाना संभव हो रहा है और हम हाई स्पीड ट्रेक और टेकनलोजी के तरफ तेजी से आगे बढ़ रहे हैं इस काम के लिए बजेट को कई गुणा बढ़ाया गया है यही नहीं रेलवे एन्वार्मेंट फ्रेंडली भी हो यह भी सुनिसित किया जा रहा है के बढ़िया रेलवे स्टेशन भारत का पहला एसाफ स्टेशन है जिसको सुरुवात से ही ग्रीन बिल्डिंग के रूप में सर्टिफिकेशन मिला है भाई और भेनो रेलवे के तेजी से आधुनी करण का एक बड़ा कारण रेलवे मेनिफेक्चरिंग और रेलवे टक्लोलोजी में आत्म निर्भरता पर हमारा बल है हमारा फोकस है बीते सालों में इस दिशा में जो काम हुआ उसका परणाम अब दीरे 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 हमारे सामने दिख रहा है अब सोचिए अगर हम भारत में हाई होर्स पावर के इलेक्ट्रिक लोकोमेटिव नहीं बनाते तो क्या दुनिया की पहली डबल स्ट्रेक लॉंग होल कंटेंडर ट्रेन क्या भारत चला पाता आज भारत में ही बनी एक से एक आधुरिक ट्रेने भारती रेल का हिस्सा है भाई और भेनों आज जब भारती रेल के ट्रांस्फोर्मेशन की तरफ हम आगे बढ़ रहे हैं तो हाइली स्किल स्पेशालिस्ट मेंपावर और प्रोफेशनल्स भी बहुत जरूरी है बढ़ोद्रा में भारत की पहली डिम रेल्वे युनिवर्सिटी की स्थापना के पीछे यही मक्सद है रेल्वे के लिए इस प्रकार का उच्च संस्थान बनाने वाला भारत दुनिया के गीने चुने देशों में से एक है रेल्वे ट्रांस्पोर्ट हो मल्टी डिसिप्लेनरी रिसर्च हो ट्रेनिंग हो हर प्रकार की आदुनिक सुविदाये हो यह सारी चीजें यहां उपलब्द कराई जा रहे हैं बीस राज्यों के सैंकडो मेगावी युवा भारतिय रेल के वरतमान और भविश को बहतर बनाने के लिए खुद को प्रशिक्षित कर रहे हैं यहां होने वाले इनोवेशन्स और रिसर्च से भारतिय रेल को आदुनिक बनाने में और मदद मिलेगी भारती रेल भारत की प्रगती के ट्रैक को गती देती रहें इसी कामना के साथ फिर से गुजरात सहीत पुरे देश को इन नई रेल सुविदा के लिए बहुत-बहुत बदाई और सरदार साब को एक भारत स्रेश भारत का उनका जो सपना था जब हिंदुस्तान के कौने कौने से Statue of Unitive के पवित्र धरापर देश की भिन्द भिन्द भाशाएं भिन्द भिन्द वेश्वाले लोगों का आना जाना बढ़ेगा तो देश की एकता का वो द्रश्य एक प्रकार चे नित्य वहां लगू भारत हमें दिखाई देगा आज केवडिया के लिए बड़ा विशेश दिवस हैं देश की एकता और अखंडिता की जो निरंतर प्रयाद चल रहे हैं उसमें एक नया ध्याय है मैं फिर एक बार सबको बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं बहुत बहुत धन्यवाद परवाह देश की सोमवार से शुक्रवार रात दस बजे टीवी नाइन भारत वर्ष पर